नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भलचंद्र, प्रहमार्ण सिद्यास्ट्र में आप सभी का स्वागत है आज के इस वडियों में हम चर्चा करेंगे दिनांग 30 जुलाई 2030 का संपुर्ण राशिपन उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे आज का जो दिन है रविवार का है, शोबन नाम संपसर है, सुरिय का तक्षन आयन चल रहा है वर्षा रुटू है, अधिक श्रावन मास है, शुकल बक्ष के बार भी दिती है, नक्षत्र मूल है, योग एंद्र है, दिन का जो करण है वो बाल है और जो रात का करण है वो कौलव है आज के दिन का जो कुलीग काल है वो शुरुआत होगा, गरत दोपर बार बच कर पांच बच कर तेस मिनट तक और अभीजग मूल नो मिनट से लेकर अभारा बच कर शक्ता वन निट तक का होगा कुलिक काल और अभिजीत मूर्थ दिन के शुबक अलावदी कहे जाते हैं इसमें किसी भी प्रकार के महत पुर्णकाम या फेंडियन ने आप ले सकते हो उसे प्रकार आज के दिन का जो राहुकाल है वह शुरुवात होगा शाम 5 बचकर 30 मिनिट से लेकर 7 बचकर 10 मिनिट तक और यह मगंड़काल दो पर 12 बचकर 30 मिनिट से लेकर 2 बचकर 12 मिनिट तक का होगा राहुकाल और यह मगंड़काल दिन के अशुबक अलावदी कहे जाते हैं इसमें किसी भी विरकार के महत्पुर्ण काम या फिंडियन ने विल्कुल भी नहीं लेना उसे विरकार आज के दिन का जो चंद्रमा है ये चंद्रमा संपूर्ण दिन धनुराशी में ब्रह्मन करेगा यह चंद्रमा बुद्ध और मंगल के साथ त्रिकोनियों करने जा रहा है और शली के साथ लाप योग भी करने जा रहा है यह गरसिती सामने रखते हुए बारा राशियों का राशिपल क्या होगा इस विशाय पर अब हम चर्चा करेंगे सबसे पहली रशी है मेशराशी मेशराशी के भाग के में चंद्रमा का बुद्ध उंकल के साथ इस चंद्रमा क्यों हिखने जा रहा है अगर आप किसी के relationship में है उनके साथ भी आज आपके हार मेने काफी अच्छे देखी जाएगी कुछ अच्छे विचार आज के दिन सूच सकते हैं किसी भी प्रकार के महतुपूर्ण काम भी आज आप हाथ में ले सकते हो आपके जो वित्र परिवार है उनसे भी आज आपको का आप मिल सकते हैं तो दिन आपके लिए शुबुफल दाई सावित होगा इसके बाद की जो राशी है वो है ब्रिशब राशी के अश्टमभाव में चंद्रमा का भ्रमन है और आपके चत्रतवाव में से बुद्वमंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोनियों करने जा रहा है गर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपके हर्मनी काफी अच्छे देखे जाएगी जो भी वास्ति के संद्र में अगर आपको काम करना होगा तो आज का जो दिन है पिले शुबुफल दाई साबित होगा कुछ अच्छे लाव अगरा मिलते हुए भी नजर आएंगे जो बात की जो राशी है वो है मिथुन राशी मिथुन राशी के सब्तम बाव में चद्रमा का भ्रमन है और आपके त्रित्य अबाव में सिद्बुद्व अंगल के साथ ये चद्रमा त्रिकोनियों करने जा रहा है आपके भागे बाव में सिशनी के साथ ये चद्रमा लाव य पीचे इसके बाद कि जो राशी है वह है कर लाव यूग करने जा रहा है काफी तो पूर्ण दिन है आपके स्वास्त के बारे में ध्यान देना आवश्यकों के समस्य आशकती है उसी पर अगर अगर आप शेर मारकेट में ट्रेड करते हो तो कि अच्छे लाव अगरा मिलते सकते हैं आज की दिन आपको महत पूर्ण इंवेस्टमेंट भी हो सकती है तो दिन काफी अच्छा है लेकिन स्वास्त की समस्याएं सामने आ सकती है इसके बाद की जो राशी है वो है सिंग करने जा रहा है यह काफी महतुपने और शुदम नदाई दिन है आपके लिए आपको कॉंफिडंस आपकी इनर्जी लेवल काफी अच्छी देखे जैगी जो काम आप पात्में दोगे वो पूरे होते हुए में नज़रेंगे अगर आप वाइत हो तो आपके जो वाइबाई जो डिदार है उनके साथ भी आपकी जो हार्मनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगे तो पुल मिला के देखा जाद इन काफी अच्छा है इसके बाद की जो राशी है वो है कन्या राशी करने जा रहा है आपके घर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपके हार्मनी बहुत ही अच्छी देखे जाएगे आजब भर पर रहना पसंद करें आराम को मिलेगा वी तो पूल काम आपप हात में ले सकते हो और वह आज़गे पूरे होते हुए भी लाब भाह पूरह encantे पूर्य क्रें जातरुंगया त्रिकोनियों करने जा रहा है आपके बजम भॉमि काम भी आप हाथ में ले सकते हैं आपकी युमितर परिवार है उन से आज आपको काफी अच्छी मदद मिल सकते हैं कुछ अच्य सला भी मिल सकती है उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशंशिप में हैं तो उनके साथ भी आज आपके हार्मनी काफ़ी अच्छी देखे जाएं तो दिन बहुत ही अच्छा है इसका पूरी तरह से लाव लीजिए इसके बाद की जो राशी है तो है इन अच्छी का एक पूर्ण दिन आपके लिए जो भी आपका कारीश लहा है उससे रिलेट पूर्ण काम आज के दिन आपके हो सकते हैं कुछ अच्छे लाव अगरा मिलते हों विए मचे नज़न आएंगे मैं तो बुढ़ा इन्वेस्टमेंट भी आज के दिन आपके हो सकते जो भी आपका कायरेशेतर है उससे रिलेंडिक किसी प्रकार कर डॉक्रमिनेशन के कि अगर कोई काम है तो आज के दिन आप आप में ले सकते हो घर के जो लोग है उनके साथ भी आज आपके हार्मली काफी अच्छे देखी जाएगी इसके बात की जो राशी है वो है धनु राशी द्रुक्रम भावन बुद्रमंगल के साथ या चंद्रमात्री को विक करने जा रहा है जा काफी महत्वण दिन है आपकी लिए आज आपका जो इसकी अच्छा देखा जाएगा भागय का साथ भी मिल प्रश्टाओं नजर अगर आप वाई दाता आपकी जो वाई वाई जोड़िदार है उनके साथ भी आज आपके हार्मनी काफी अच्छी इन देखी जाएगी उसे परकर डॉक्रमेड़िशन तर रिलेटर जो भी काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हैं दो कुल मिला कर देखा आपके दुटियों वाई में से शनी के साथ यह चंदरमा लाव योग भी करने जा रहा है आज आपका घूमना पेरना बहुत ही जादा हो सकता है एस्वास के बारे में ध्यान देना बहुत आवश्यक होगा वैट तो कुड़न काम भी आप हाथ में ले सकते हो उसी परकार आ वो है कुमभराशी के लाप बाव में चंदरमा का ब्रह्मन रापर के सब्सक्राइब करने जा रहा है आपके राशा में से शनी के साथ यह चंदरमा लाव योग भी करने जा रहा है आपके लिए अगर आभी वाई जोड़ने दार है उनके साथ आपकी हार्मनी काफी अगपशब हो सकते हैं कुछ अच्छे बाते भी हो सकते हैं कुछ अच्छे सला भी मिल सकते हैं तो दिन बहुत ही अच्छा है इसका पूरी तरह से लाप लीजिए वह बाद की जो राशी है वह है मींदराशी जो भी आपके कारफ्षेत्र बहाँ पर की जो लोग होंगे उनके साथ आज आपके हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी उसी पिरकर अगर आपका कारफ्षेत्र के बारे में नया कुछ करना चाहते हो तो उसके लिए भी आज का जो दिन है आपके लिए बहुती ज़्यादा शुभुफलदाई साबित होगा आज का जो दिन है आपके जो भी कारेशे तरह उससे लेट कई बाहर घुमना के न हो सकता है लेकिन दिन आपके लिए शुभुफलदाई साबित होगा तो दोस्तों ये था दिनांग 30 जुलाए 2023 का संपुड़ा राशिफल, आपके राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुबो किया तीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है ब्रह्मा अन्ट सद्यास्ट्रो इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना धन्यवाव